असलाम लेकम, आज आपको केक रास ब्रहना सिखा रहे हैं, जिसके लिए मक्खन लिया है, आदा कप चीनी, आदा कप, तीन अदद अंडे, एक कप मैदा, एक चाई का चमच बेकिंग पाउडर, आदा चाई का चमच वनिला एंसंस, और चंद कत्रे पीला कलर, सबसे पहले एक बॉल लेंगे, इसमें मक्खन डाल कर, इसको हैंडविक्स के साथ अच्छी तरह से बीट कार लेंगे, मक्खन को हमने अच्छी तरह से बीट कार लिया है, आप इसमें हम चिन्नी डाल देंगे, और इसको भी अच्छी तरह से बीट कार लेंगे, मक्खन और चीनी को हमने अच्छी तरह से बीट कार लिया है, आप इसमें हम अंडे डालेंगे, एक एक करके अंडे डालेंगे और इनको बीट करते जाएंगे, एक अंडे को डाल कर हमने अच्छी तरह से बीट कार लिया है, आप इसमें दूसरा अंडा डालेंगे, आप इसमें दूसरा अंडा डाल कर इसको भी बीट कार लिया है, आप इसमें तीसरा अंडा डालेंगे, और इसको भी अच्छी तरह से बीट कार लिया है, अंडा को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है, आप इसमें वनिला असंस डाल कर मिक्स करेंगे, अब इसमें मैदा और बेकिंग पाउडर डाल कर मिक्स कर लेंगे, मैदा और बेकिंग पाउडर को हमने पहले से चान लिया था, प्लीज आप जब भी बेकिंग करें, मैदा और बेकिंग पाउडर को हमेशा चान लिया करें, अब इसमें चंद कत्रे पीला कलर डाल देंगे, इसको भी अची तरह से मिक्स कार लेंगे केक रस का बेटर तयार है, केक का एक मॉल्ड लेंगे, इसको मखन से ग्रीज कार लेंगे, इसमें बटर पेपर लगा देंगे, इसको भी मखन से ग्रीज कार लेंगे अब इसमें केक रस का मिक्सर डाल देंगे, इसमें केक रस का मिक्सर डाल देंगे केक का मिक्सर डाल दिया है, आप इसको फ्री हिटी डिग्री सेंटिक रेट पर 25-30 मिन तक बेख कर लेंगे, आप अपने अमन के टमप्रेचर के हिसाब से केक को बेख कर लेंगे, आप इसको हम अमन में बेख कर लेंगे केक को अमन से निकाल लिया है, आप इसको किसी तूथ पिक या चूरी से इसना चैक कर लें, अगर साफ निकले तो इसका मतलब है केक बिल्कुल तयार है, अगर बैटर गिला हो तो आप केक को मजीद बेख कर लें, आप इसको हम ठंडा होने के बाद काट लेंगे केक ठंडा हो गया है, आप इसको निकाल लेंगे और काट लेंगे कर लेंगे बाद काट लेंगे काट लिया है, अब इसको एक ट्रेय पे रखते जाएंगे केक को ड्राइ करने के लिए हम इसको दुबारा ओवन में बेख करेंगे 114 डिग्री सेंटिग्रेट पर 15 मिन्ट तक इसको बेख करेंगे ताके ये ड्राइ हो जाए केक ठंडा को 15 मिन्ट के बाद अवन से निकाल लिया है, अब इसकी साइड चेंज कर देंगे केक रास को ड्राइ करने के लिए हम इसको एक सुपचास डिग्री सेंडिग्रेट पर पंदरा मिर्ट तक अवन में दुबारा वेकार लेंगे केक रास को अवन से निकाल लिया है ये बिल्कुर ड्राइ हो गए हैं आप इसकी अवाज सुन सकते हैं ये बिल्कुर ड्राइ हो गए हैं अब इनको हम सर्व करेंगे केक रास को चाय के साथ सर्व कर दिया है आप भी इसको जूल ट्राइ कीजिए गर बताइए का आपके केक रास कैसे बने अगर आपको रैस्पी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना मुलें आला झाला झाली है